जी हाँ किसान भाइयों, पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त को लेकर बड़ी अपडेट, सभी किसानों की बल्ले बल्ले। पीएम किसान सम्मान निधि योजना बेनिफिशियरी स्टेटस में सभी किसानों के अकाउंट में चार हज़ार रुपये भेजे जा चुके हैं। आप देख सकते हैं पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत सत्रहवीं किस्त काफ़ी किसानों के अकाउंट में जारी हो चुकी है। सत्रहवीं किस्त के रूप में यहाँ पे किसानों को जो है इस बार डबल बेनिफिट मिला है, यानी किसानों को दो हज़ार की जगह चार हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए गए हैं। ये अपडेट स्पष्ट रूप से पहले ही बता दिया गया था, लोकसभा चुनाव से पहले किसानों को दो हज़ार की जगह चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे और उसी के मुताबिक सत्रहवीं किस्त जो है उसके पैसे किसानों को डबल यहाँ पे मिलना शुरू हो चुके हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करें, उससे पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको अभी तक पीएम किसान सम्मान निधि योजना की ओवरऑल टोटल कितनी किस्तें मिल पाई हैं। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन करने के साथ ही जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जी हाँ किसान भाइयों, देख सकते हैं पीएम किसान सम्मान निधि योजना के सभी लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर। बैंक खाते में आए चार हज़ार रुपये, लाभार्थी किसानों की सूची हुई जारी, जिसमें आप देख सकते हैं जितने भी पात्र और एलिजिबल किसान हैं जिनको सत्रहवीं किस्त का पैसा भेजा गया है उन किसानों की लिस्ट जारी कर दी गई है। जिन किसानों को पैसा नहीं मिला है वो किसान जल्द से जल्द अपनी ई के वाई सी कंप्लीट करवा के पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त का लाभ ले सकते हैं। पीएम किसान सम्मान निधि योजना की स्थिति स्पष्ट रूप से साफ हो चुकी है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के जितने भी लाभार्थी हैं 2024 में उन सभी को दो हज़ार रुपये की जगह चार हज़ार रुपये की किस्त जो है भेजी जा रही है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत आप अपना ई के वाई सी अपने नज़दीकी ई मित्र या सी एस सी सेंटर पर जाकर करवा सकते हैं या घर बैठे आप बायोमेट्रिक या ओ टी पी के आधार पर भी अपना ई के वाई सी कंप्लीट कर सकते हैं। साथ ही हम बात करें लोकसभा चुनाव से पहले दो लाख रुपए तक की कर्ज माफ़ी का ऐलान भी किया गया है। जैसे ही कर्ज माफ़ी की प्रक्रिया शुरू होगी आपको इसी यूट्यूब चैनल पर जानकारी देखने को मिलेगी। इसके लिए साथियों चैनल को सब्सक्राइब, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलेंगे जल्दी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, राम राम।